आज हम लोग पढ़ने वाले हैं NCERT के नोट्स जो आपके सीटेट के एग्ज़ाम में बार बार पूछे जाते हैं। आइए हम लोग देखते हैं। पहला जो टॉपिक दिया हुआ आपका इसमें, हाथी को उनके दांतों के लिए, गेंडे को सींग के लिए, शेर, मगरमच्छ, सांपों को उनकी खालों के लिए मार दिया जाता है। कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मार दिया जाता है। अगला टॉपिक देखते हैं हम लोग, लिखा है कालबेलिया लोग सांप की डंक से पहचान लेते हैं कि किस सांप ने काटा है। कालबेलिया नाच में सांप जैसी मुद्रा होती है। कालबेलिया लोग सांप को बेटी की शादी में तोहफे के रूप में देते हैं। मलेरिया मादा मच्छर एनाफिलिस से फैलता है। मलेरिया में ठंड लगकर कपकपी के साथ बुखार आता है। मलेरिया की दवाई बहुत पुराने समय में सिनकोना पेड़ की छाल से बनाई जाती है। पहले तो लोग छाल को उबाल कर और छान कर इसका इस्तेमाल करते थे, अब इसकी दवाई बनाई जाती है। ऑस्ट्रिया के रहने वाले ग्रेगर जॉन मेंडल सन का जन्म अठारह सौ बयासी बाईस में गरीब किसान परिवार में हुआ था। सात साल तक एक मठ में बगीचे में इन्होंने अट्ठाईस हज़ार पौधों पर बारीकी से प्रयोग किया था। मेंडल ने पाया कि मटर के पौधों में कुछ गुण ऐसे होते हैं जो जोड़ियों में आते हैं। बीज का चिकना या खुरदुरा होना, पीला या हरा होना, पौधे के तने का लंबा या नाटा होना, ये सब गुण उन्होंने पाया। एनीमिया हीमोग्लोबिन या आयरन की कमी से होता है। गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां एनीमिया के रोगी को खाने की सलाह दी जाती है, इसमें आयरन होता है। अगला टॉपिक देखते हैं हम लोग। लिखा है ज़मीन में ज़मीन से निकाला गया तेल गहरे रंग का गाढ़ा बदबूदार होता है। साफ करने के लिए तेल को रिफाइनरी में भेजा जाता है। इसी तेल से हमें मिलता है केरोसिन, डीजल, पेट्रोल, ईंधन, ऑयल, हवाई जहाज़ के लिए ईंधन, एलपीजी, मोम, कोलतार, ग्रीस आदि सभी चीज़ें मिलती हैं। प्लास्टिक और पेंट बनाने में भी तेल का इस्तेमाल किया जाता है। डॉक्टर हमारी छाती पर स्टेथोस्कोप लगाकर हमारी धड़कन सुन सकते हैं। कश्मीर के हर गली कूची में दिखती है एक बेकरी। कश्मीरी लोग अपने खाने के लिए रोटी घर से नहीं बनाते, दुकान या बेकरी से ही खरीदते हैं। मच्छर से मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया हो सकता है। मच्छर पानी में अंडे देते हैं। मच्छर के लार्वे पतले पतले छोटे भूरे रंग के होते हैं। अगला टॉपिक देखते हैं। इसमें लिखा हुआ रोनाल्डो रास भारत के वैज्ञानिक थे। रोनाल्डो रास ने सबसे पहले खोजा कि मलेरिया मच्छर से होता है। मलेरिया जिस मच्छर के काटने से होता है उसका रंग भूरा और पंख छिट्टेदार होते हैं। रोनाल्डो रास सिकंदराबाद के अस्पताल में प्रयोग करते थे। दिसंबर 1902 ईस्वी में चिकित्सा के क्षेत्र में रोनाल्डो रास को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। घड़सीसर यानी तालाब, इसे जैसलमेर के राजा घड़सी ने लोगों के साथ मिलकर बनवाया था। यह छः सौ पचास साल पुराना है। नौ तालाब एक दूसरे से जोड़कर बनाए गए थे। तालाब के दोनों तरफ पक्के घाट, सजे हुए बरामदे, कमरे, हाल आदि थे। हजार साल में ही में भी एक यात्री भारत आया था, अल बरूनी, जिसे देश से से आया था, उसका नाम था उज्बेकिस्तान। अल बरूनी यहाँ के तालाब के बारे में लिखता है, बहुत बड़े भारी पत्थर, लोहे के सरिये, कूड़े में फंसा चबूतरा बनाया गया था। बावड़ी को सीढ़ीदार कुआँ भी कहा जाता है। पानी तक पहुँचने के लिए सीढ़ी बनी होती थी। तो इसी की सहायता से लोग क्या करते थे, पानी तक पहुँचने के लिए सीढ़ियों का इस्तेमाल करते थे। आगे देखते हैं हम लोग, उत्तराखंड में शादी के बाद नई दुल्हन तालाब और झरने में जाकर पूजा करती हैं। तो ये आपका उत्तराखंड का ऐसा रिवाज है जिसकी वजह से वहाँ पे लोग इस तरह की चीज़ें करते हैं। आगे देखते हैं हम लोग, उन्नीस सौ छियासी में जोधपुर और आसपास के इलाके में सूखा पड़ा था। बावड़ी को साफ किया गया और बावड़ियों ने प्यासे शहर को पानी पिलाया। बावड़ी मतलब तालाब, तालाब को साफ किया गया और उससे से क्या किया, लोगों को पानी पिलाया गया। तरुण भारत संघ नामक संस्था ने दड़की माई की मदद की थी। दड़की माई राजस्थान के औसर जिले के एक गांव में रहती हैं। तो उम्मीद करता हूँ आज जो आपको मैंने टॉपिक्स बताए सब समझ में अच्छे से आया होगा। अगर समझ में आया तो आप टॉपिक तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.